तो हेलो, मेरा नाम है अभिषेक और स्वागत करता हूं एक बार फिर आपके प्यारे चैनल JR College में, जो कि स्पेशली डेडिकेटेड चैनल है हमारे कॉलेज के बच्चों के लिए। सो, जैसा कि आपको पता है कि ऑलरेडी हम लोग ने यहाँ पे वरदान बैच चालू किया है ट्वेल्थ के बच्चों के लिए और हम लोग हमारे सारे वीडियो लेक्चर्स आप लोगों को कंटिन्यू मिल रहे होंगे और मैं आप लोग को बायोलॉजी पढ़ा रहा हूँ ट्वेल्थ स्टैंडर्ड की, सही है। तो हमारा एक लेसन ऑलरेडी कंप्लीट हो गया है बायोलॉजी का और मैं आपके लिए लेकर आ गया हूं दूसरा lesson, that is lesson number two, जिसका नाम है reproduction in lower and higher animals. यहाँ पे हम लोग एनिमल्स की बात कर रहे हैं और इसमें भी हमारा लेक्चर नंबर टू चल रहा है। इसका मतलब जो लेक्चर नंबर वन है वो भी मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, तो जरूर से जाकर जिन बच्चे ने लेक्चर लेसन नंबर वन नहीं पढ़ा वो लेसन पूरा का पूरा पढ़ लेना और लेक्चर नंबर वन भी देख लेना इस लेक्चर के पहले, क्योंकि अगर आप उस लेक्चर को देखोगे तो उसमें मैंने बहुत सारी ना इंट्रोडक्शन जैसी चीजें वहां पर डिस्कस की है, तो जरूर से जाकर उस लेक्चर को विजिट कर लेना। सही बात है। आज हम लोग लेक्चर नंबर टू में क्या क्या डिस्कस करने वाले हैं, आज हम लोग मेनली फोकस करेंगे Male Reproductive System के बारे में, सही है। मैंने आप लोग कल लास्ट वाले जो लेक्चर है उसमें मैंने आप लोगों को सेक्सुअल Reproduction के बारे में पढ़ाया था, एसेक्सुअल Reproduction के बारे में पढ़ाया था, थोड़ा सा इंट्रोडक्शन वाला नॉलेज बताया था आप लोग को, तो जरूर से जाके लेक्चर नंबर वन जरूर से देख लेना, ठीक है। लेक्चर नंबर टू में आज हम लोग यानी कि Male Reproductive System को एकदम डिटेल में स्टडी करेंगे, बहुत सारी नई नई चीजें आज हम लोग जानने वाले हैं, सही बात है, ठीक है, चलेगा। तो लेक्चर स्टार्ट करने से पहले, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको एक छोटी सी बात बताना चाहता हूं कि हमारा जो jrtutorials का एप्लीकेशन है उसे जरूर से जाकर डाउनलोड कर लेना प्ले स्टोर से। ऐसा क्यों? क्योंकि उसके ऊपर आपको बहुत सारे नोट्स मिलने वाले हैं, सही है। जितनी भी चीजें आप लोग पढ़ रहे हैं हमारे साथ jr college पे, jrtutorials पे, वो सारी की सारी चीजें आज आपको वहां पे नोट्स मिल जाएंगे। साथ ही साथ वहां पे आप लोग को क्वेश्चंस मिल जाएंगे प्रैक्टिस करने के लिए, बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको मिलेंगे जो मैंने लास्ट ईयर भी दिए थे और मैं इस साल भी देने वाला हूं, तो वो भी आप लोग को jrtutorials के एप्लीकेशन पे मिल जाएंगे। साथ ही साथ बहुत सारे प्रैक्टिस पेपर्स भी आपको वहां पे मिलने वाले हैं, तो जरूर से ये एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना। और तो और सबसे बड़ी बात, ये जो एप्लीकेशन है ये एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट एप्लीकेशन है, सही, आपसे एक भी रुपए चार्ज नहीं कर रहे हम लोग इन सारी चीजों के लिए, तो जरूर से डाउनलोड कर लेना। और अगर आप मुझसे कनेक्ट होना चाहते हो, मुझसे कोई बात करना चाहते हो, कोई डाउट पूछना चाहते हो, तो आप डायरेक्टली आके मेरे इंस्टाग्राम पे ज्वाइन हो सकते हो, मुझे फॉलो कर सकते हो, सही बात है, चलेगा। सो I hope आप लोग को यहां तक समझ में आ गई है चीजें। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का मेजर लेक्चर। तो देखो, मैंने आप लोग को सबसे पहले लेक्चर नंबर वन में एक ओवरव्यू बताया था, सही है। मैंने आप लोग को एक ओवरव्यू बताया था कि क्या क्या पढ़ना है हम लोग को इस लेसन में, ठीक है। इस हम इस लेसन में हम लोग क्या क्या पढ़ना है। तो सबसे पहले हम लोग एसेक्सुअल Reproduction क्या होता है उसकी बात कर रहे थे, सही है। Reproduction में मैंने आप लोग को एसेक्सुअल Reproduction पढ़ाया। फिर एसेक्सुअल Reproduction में I guess हम लोग ने दो चीज पढ़े थे, एक था बडिंग, ठीक है, बडिंग के बारे में हम लोग ने देखा था, और एक था जेम्यूल फॉर्मेशन। तो बडिंग किसके अंदर हम लोग ने पढ़ी थी, हाइड्रा के अंदर, ठीक है। मैंने आप लोगों को बताया था कि अगर एनिमल्स की बात की जाए, ठीक है, एनिमल्स की बात की जाए तो बडिंग हमें हमेशा आपको हाइड्रा का एग्जाम्पल देना है, और अगर प्लांट्स की बात की जाए तो बडिंग में आप लोग किसका एग्जाम्पल देना है, that is स्पायरोगायरा का एग्जांपल देना, ये सॉरी स्पायरोगायरा नहीं, ईस्ट का एग्जांपल देना, ये मैंने आप लोग को ऑलरेडी कल बताया था, लेक्चर नंबर वन में बताया था, सही बात है। तो आज हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, आज हम लोग मेनली सेक्सुअल Reproduction पे फोकस करेंगे। तो हम लोग यहां से बात कर रहे हैं ओवरव्यू की। पहले बात मैंने आप लोग क्या बताया था ओवरव्यू की, हम लोग Reproduction की बात करेंगे, ठीक है। Reproduction में भी एसेक्सुअल Reproduction की बात करेंगे, जो मैंने आप लोग को ऑलरेडी बता दी है। दो एसेक्सुअल Reproduction पढ़े थे हम लोग ने, एक था बडिंग, सही बात है, लास्ट वाले लेक्चर मैंने आप लोगों को बताया था, एक था बडिंग और एक था जिम्यूल फॉर्मेशन, ठीक है। जिम्यूल फॉर्मेशन जो किसके अंदर देखने मिलती है हम लोग को, जो हम लोग को स्पॉन्जेस के अंदर देखने मिलती है, जो सबसे प्रिमिटिव ऑर्गेनिजम्स थे, जो सबसे प्रिमिटिव एनिमल्स थे, हम लोग ने इलेवेंथ स्टैंडर्ड पढ़ा ना, इलेवेंथ स्टैंडर्ड में आप लोग ने आई गेस किंगडम एनिमेलिया पढ़ा होगा, तो उसमें जो सबसे पहला फाइलम था दैट इज पॉरीफेरा, उसके जो ऑर्गेनिजम्स थे दैट इज स्पॉन्जेस, ठीक है, स्पॉन्जेस, उनके उसके अंदर हमको जिम्यूल फॉर्मेशन देखने के लिए मिलती है। तो ये हम लोग ने पढ़ा एसेक्सुअल Reproduction में। अब अगर मैं सेक्सुअल Reproduction की बात करूं, ठीक है, सेक्सुअल Reproduction की बात करूं, तो मेनली हम लोग किस एनिमल के बारे में पढ़ना है इस सेक्सुअल Reproduction में, मेनली हमको इंसानों के बारे में पढ़ना है, ह्यूमंस के बारे में पढ़ना है, सही बात है, इंसानों के बारे में पढ़ना है, इसलिए इस लेसन को प्यार से मैं ह्यूमन Reproduction भी बुलाता हूं, ठीक है, तो आप लोगों को तो पता ही है। उसके बाद ह्यूमन Reproduction में भी सबसे पहले देखो, ह्यूमन Reproduction में क्या होता है, गैमेट का फॉर्मेशन करना होता है और उस गैमेट के फॉर्मेशन के बाद उन दोनों गैमेट का यूनाइट करवाना होता है, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, फर्टिलाइजेशन, ठीक है। तो गैमेट बनाने के लिए उस ऑर्गन को समझना पड़ेगा, जिस ऑर्गन के अंदर गैमेट का फॉर्मेशन होने वाला है उस ऑर्गन को सबसे पहले मुझे पढ़ना पड़ेगा, तब जाकर मुझे पता चलेगा कि आखिरकार उसके अंदर गैमेट का फॉर्मेशन कैसे हो रहा है। तो सबसे पहले हम लोग क्या पढ़ेंगे, उस ऑर्गन सिस्टम को पढ़ेंगे, ठीक है, उस ऑर्गन को सिस्टम, उस ऑर्गन सिस्टम को हम लोग पढ़ेंगे, उसके बाद हमको पता चलेगा कि इस ऑर्गन के अंदर कैसे गैमेट बन रहा है। अब अगर मैं सेक्सुअल Reproduction की बात करूं तो दो गैमेट्स होते हैं, एक मेल का गैमेट और एक फीमेल का गैमेट, सही है। मतलब मेल के बॉडी में मेल का गैमेट बनता है और फीमेल की बॉडी में फीमेल का गैमेट बनता है, सही है। तो मुझे दो सिस्टम्स को भी पढ़ने पड़े, पढ़ना पड़ेगा, एक Male Reproductive System और एक फीमेल Reproductive System. तो आज हम लोग मेनली फोकस करने वाले हैं Male Reproductive System के ऊपर, सही है, Male Reproductive System के ऊपर। तो आ जाओ, इस Male Reproductive System की कहानी आज हम लोग शुरू करेंगे, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग फीमेल के ऊपर जाएंगे और उसके बाद हम लोग गैमेटोजेनेसिस करेंगे। गैमेटोजेनेसिस मतलब क्या, गैमेट का गैमेट बनाने का प्रोसेस, सही है, इतना समझ में आया। तो आज हम लोग मेनली स्टार्ट करने वाले हैं हमारा Male Reproductive System. देखो Male Reproductive System को मैंने तीन पार्ट में डिवाइड किया हुआ है, ठीक है। Male Reproductive System को मैंने तीन पार्ट में डिवाइड किया हुआ है। सबसे पहला पार्ट है, इसको मैं कहूंगा that is primary primary sex organ, ठीक है। जो सबसे पहला पार्ट है वो है प्राइमरी सेक्स ऑर्गन। जो दूसरा पार्ट है वो है एक्सेसरी।
एक्सेसरी डक्ट, ठीक है। हर एक चीज बताऊंगा आप लोग को धीरे धीरे, अभी पार्ट देख लो। उसके बाद लास्ट है हमारा एक्सेसरी ग्लैंड्स, ठीक है। So mainly male reproductive system को मैंने तीन पार्ट में डिवाइड किया है, एक आपका प्राइमरी सेक्स ऑर्गन, एक आपका एक्सेसरी डक्ट और एक आपका एक्सेसरी ग्लैंड, ठीक है। मेल प्राइमरी सेक्स ऑर्गन क्या है मतलब इसका, देखो प्राइमरी सेक्स ऑर्गन मतलब क्या, ऐसा ऑर्गन जो गैमेट का फॉर्मेशन करता हो, ठीक है, ऐसा ऑर्गन जो गैमेट का फॉर्मेशन करता हो, साथ ही साथ उस ऑर्गन के अंदर हार्मोन का प्रोडक्शन करे, उसे मैं क्या कहूंगा, प्राइमरी सेक्स ऑर्गन, ठीक है। प्राइमरी सेक्स ऑर्गन मतलब क्या, उसके पास दो फंक्शन होने चाहिए। सबसे पहला फंक्शन क्या होना चाहिए कि बच्चा वो गैमेट बनाए, क्या बनाए, गैमेट बनाए, ठीक है। अगर कोई भी ऑर्गन गैमेट का फॉर्मेशन कर रहा है तो उसे मैं प्राइमरी सेक्स ऑर्गन कह सकता हूं। साथ ही साथ वो हार्मोन का प्रोडक्शन करे, ठीक है, हार्मोन का प्रोडक्शन करे। अब बात हम लोग कर रहे हैं Male Reproductive System की, ठीक है, Male Reproductive System की बात कर रहे हैं, तो जो गैमेट बनेगा वो भी मेल का ही बनेगा, ठीक है। तो मेल के गैमेट का नाम होता है that is sperm, सही है, ठीक है, स्पर्म का production, sperm is the male gamete. तो जो मेल गैमेट बनाएगा वो क्या होगा आपका, प्राइमरी सेक्स ऑर्गन। साथ ही साथ हार्मोन कौन सा बनता है, हार्मोन है हमारा एंड्रोजन, ठीक है। मेल सेक्स ऑर्गन कौन सा होता है, सेक्स हार्मोन कौन सा होता है, एंड्रोजन। और मेनली कौन सा एंड्रोजन, कौन सा एंड्रोजन के बारे में हम लोग इस लेसन में पढ़ने वाले हैं, that is testosterone. Testosterone, it is the male sex hormone, ठीक है। और ऑर्गन के बारे में तो मैंने आप लोगों को बताया नहीं, ऑर्गन कौन सा होता है, that is testis. समझ में आई, समझ में आई इतनी बात, ठीक है। I hope आप लोगों को इतनी बात समझ में आ गई होगी। तो मैंने क्या किया है, जो आपका Male Reproductive System है, ठीक है, उसको मैंने तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया। जो सबसे पहला पार्ट है that is primary sex organ, ठीक है। प्राइमरी सेक्स ऑर्गन कौन सा है, टेस्टिस है। और इसके फंक्शन क्या क्या है, इसके दो फंक्शन है। पहला तो गैमेट का फॉर्मेशन करना। अब मेल का गैमेट क्या होता है, स्पर्म, मतलब ये जो टेस्टिस है क्या बनाएगा, स्पर्म बनाएगा, सही है। उसके बाद ये हार्मोन का प्रोडक्शन करेगा, कौन सा हार्मोन, सेक्स हार्मोन, जो मेल के अंदर बनता है, ठीक है, जिसके वजह से मेल के अंदर secondary secondary sexual characters develop होते हैं। जैसे मेल के अंदर ये दाढ़ी आती है, ठीक है, मेल की जो आवाज होती है वो थोड़ी सी बोल सकते हैं हम लोग ब्रॉडर होती है, ठीक है, उसकी पिच थोड़ी कम होती है, सही है। फिर मेल के जो कंधे होते हैं वो थोड़े से ब्रॉडर होते हैं। ये सारी सारी चीजें क्या है, एक सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर है मेल के बॉडी के अंदर, जो कहां से डेवलप होता है, जो किसके थ्रू डेवलप होता है, इस हार्मोन के थ्रू, जिसका नाम क्या है, एंड्रोजन। और उस एंड्रोजन में भी कौन सा, देखो एंड्रोजन में बहुत सारे हार्मोन आते हैं, बहुत सारे अलग अलग टाइप्स के हार्मोन आते हैं, लेकिन 70 टू 80% कौन सा होता है आपका, टेस्टोस्टेरॉन। तो मेनली हम लोग इस लेसन में टेस्टोस्टेरॉन की ही बातें डिस्कस करेंगे, सही बात है। उसके बाद क्या है, एक्सेसरी डक्ट। देखो एक्सेसरी डक्ट मतलब क्या होता है, डक्ट मतलब क्या होते हैं, रास्ते। आप लोग रास्ते लिख सकते हो, ठीक है। रास्ते मतलब कुछ जगह जहां से आपका मेल जो गैमेट है वो जाने वाला है, फ्लो करने वाला है। आप देखो जो इंप्लांटेशन होता है या फिर जो फर्टिलाइजेशन होता है ह्यूमंस के अंदर, वो फीमेल के अंदर होता है, ठीक है। हमेशा याद रखना कि जो फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस होती है ह्यूमंस के अंदर वो हमेशा कहां होती है, फीमेल के अंदर होती है। फर्टिलाइजेशन का मतलब क्या है कि मेल और फीमेल गैमेट एक दूसरे से यूनाइट करें, सही है। तो मेल गैमेट को फीमेल Reproductive System में जाना पड़ेगा, मतलब उसको अपने Male Reproductive System से बाहर भी तो आना पड़ेगा। तो जिन रास्तों से Male Reproductive System में, ठीक है, जिन रास्तों से Male Reproductive System में आपका जो स्पर्म बाहर निकलता है उन रास्तों को हम लोग क्या कहते हैं, एक्सेसरी डक्ट। समझ में आई बात? कौन कौन से एक्सेसरी डक्ट होते हैं ये मैं आप लोगों को बताऊंगा जब डायग्राम के थ्रू मैं आप लोगों को चीजें समझाऊंगा। अभी इतनी बात समझ में आ गई। एक्सेसरी डक्ट मतलब क्या होता है? एक्सेसरी डक्ट मतलब वो रास्ते हैं जिन रास्तों से आपका जो स्पर्म है वो ट्रैवल कर करके बाहर इजैकुलेट होगा, ठीक है, बाहर रिमूव होगा। उतनी बातें क्लियर है। और उसके बाद है एक्सेसरी ग्लैंड। एक्सेसरी की स्पेलिंग थोड़ी गलत हो गई, चलो कोई बात नहीं। एक्सेसरी ग्लैंड मतलब क्या, देखो जब भी मेल का इजैकुलेशन होता है, ठीक है, जब भी मेल इजैकुलेट करता है तो उसके अंदर हंड्रेड परसेंट स्पर्म नहीं होता, ठीक है। जो फ्लूइड निकलता है ना उसे हम लोग सीमन कहते हैं। मेल का जो इजैकुलेटरी फ्लूइड है उसे हम लोग सीमन कहते हैं। अब इस सीमन के अंदर सिर्फ और सिर्फ टेन परसेंट ही, ठीक है, क्या होता है, टेन परसेंट ही स्पर्म प्रेजेंट होता है। बाकी की चीजें देखो दस परसेंट ही स्पर्म प्रेजेंट होता है, बाकी का कुछ ग्लैंड्स की सिक्रेशन होती है बच्चों। नाइंटी परसेंट क्या होता है, ग्लैंड्स की सिक्रेशन होती है। तो कुछ तीन ग्लैंड प्रेजेंट होती है, उन तीनों ग्लैंड्स को हम लोग किसमें स्टडी करेंगे, इस एक्सेसरी ग्लैंड वाले टॉपिक में स्टडी करेंगे, ठीक है, समझ में आ गया। सो Male Reproductive System के तीन पार्ट है। सबसे पहला क्या है, प्राइमरी सेक्स ऑर्गन, ठीक है, प्राइमरी सेक्स ऑर्गन। उसके बाद क्या है, एक्सेसरी डक्ट। एक्सेसरी डक्ट मतलब क्या, वो रास्ते हैं जिन रास्तों से आपका जो मेल गैमेट है वो बाहर निकलने वाला है। और उसके बाद क्या है, that is accessory gland. Accessory gland मतलब क्या, कुछ ऐसे हार्मोन्स की सिक्रेशन, ठीक है, कुछ ऐसे ग्लैंड्स की सिक्रेशन जो आपके स्पर्म्स के साथ मिलके एक फ्लूइड बनाएगा और उस फ्लूइड के थ्रू जो आपका फ्लूइड है उसके थ्रू जो स्पर्म है वो बाहर इजैकुलेट हो पाता है। क्लियर है, ये समझ में आ गया। सो ये तीन पार्ट समझ में आ गया, ठीक है। I hope आप लोग को इतना चीज समझ में आ गया होगा। इसका एक बार स्क्रीनशॉट जरूर से ले लेना, ठीक है, इसको अपने बुक में जरूर से नोट डाउन कर लेना। आ जाओ बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट स्लाइड पे। अब इस नेक्स्ट स्लाइड पे हमको करना क्या है, देखो ध्यान से सुनो। इस नेक्स्ट स्लाइड पे हमको डायग्राम के साथ समझना है कि Male Reproductive System होता क्या है, ठीक है। Male Reproductive System short form में लिखा है मैंने, Male Reproductive System. तो सबसे पहले देखो डायग्राम के थ्रू समझते हैं, डायग्राम के थ्रू समझते हैं, एकदम इजीली हर एक चीज समझ में आएगी। तो ये आपका बॉडी वॉल है, ये आपके बॉडी की वॉल है, सही है। अब इसके नीचे एक पाउच लाइक ऑर्गन प्रेजेंट होता है बच्चों, ठीक है, इसके नीचे एक पाउच लाइक ऑर्गन प्रेजेंट होता है और इस पाउच लाइक ऑर्गन के अंदर आपका जो Male Reproductive System है वो प्रेजेंट होगा। जो Male Reproductive System का प्राइमरी सेक्स ऑर्गन है वो प्रेजेंट होगा। अब ये स्ट्रक्चर कहां प्रेजेंट होता है, ठीक है, ये स्ट्रक्चर कहां प्रेजेंट होता है, देखो मैं आप लोगों को एक नॉर्मल सा स्ट्रक्चर बना के दिखाता हूं। फॉर एग्जाम्पल ये कोई पर्सन है, ठीक है, ये कोई पर्सन है और ये इसकी बॉडी है, ये इसकी बॉडी है, सही है, ये इसके पैर होंगे यहाँ पे। इतना अच्छा ब्यूटीफुल डायग्राम नहीं बना है, चलो कोई बात नहीं, हम लोग को सिर्फ सीखना है। तो ये इसकी पूरी की पूरी बॉडी है। अब इस बॉडी के अंदर बहुत सारे कैविटी प्रेजेंट होती है, मतलब बहुत सारे खाली स्पेस प्रेजेंट होते हैं, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, बॉडी कैविटी या फिर सीलोम कहते हैं, सही है। और इस बॉडी के बीच में यहाँ पे एक डायफ्राम प्रेजेंट होता है, ठीक है, डायफ्राम पता है ना आप लोगों को, लंग्स के नीचे प्रेजेंट होता है, सही है। तो ये जो डायफ्राम होता है ना, ये बॉडी कैविटी को दो पार्ट में डिवाइड करता है। ध्यान से सुनेंगे, ये जो डायग्राम डायफ्राम है ये आपकी बॉडी कैविटी को दो पार्ट्स में डिवाइड कर रहा है। जो ऊपर वाला पार्ट है यानी ये वाला पार्ट, इसे हम लोग कहते हैं थोरेसिक कैविटी, ठीक है, थोरेसिक कैविटी जिसमें आपके लंग्स सिचुएटेड होते हैं, आपका हार्ट सिचुएटेड होता है इस थोरेसिक कैविटी के अंदर। और उसके बाद ये जो नीचे वाली कैविटी है, ये वाली कैविटी, इसे हम लोग कहते हैं एब्डोमिनल कैविटी, ठीक है, इसे हम लोग क्या बोलते हैं, एब्डोमिनल कैविटी, जिसमें आपका stomach, small intestine, large intestine, ये सारे ऑर्गन्स इसके अंदर सिचुएटेड होते हैं, सही है। अब इस एब्डोमिनल कैविटी का जो नीचे वाला हिस्सा है, ये वाला हिस्सा, ठीक है, जो ये वाला रीजन है, इस रीजन को हम लोग कहते हैं पेल्विक रीजन। क्या कहते हैं, पेल्विक रीजन। इस पेल्विक रीजन के अंदर, ठीक है, इस पेल्विक रीजन के अंदर आपका Male Reproductive System प्रेजेंट होता है। इस पेल्विक रीजन में ही आपका Male Reproductive System प्रेजेंट होता है, सही बात है। तो इस, अब देखो Male Reproductive System की बात करूं तो आपके पेल्विक रीजन के, ध्यान से सुनेंगे, पेल्विक रीजन के बाहर ऐसे हैंग कर रहा होता है, ठीक है, Male Reproductive System बाहर हैंग कर रहा होता है जो प्राइमरी सेक्स ऑर्गन है। तो वही मैंने यहाँ पे बनाने की कोशिश की है, सही बात है। तो समझ में आई बात। तो ये आपकी बॉडी वॉल है, ये वाली जो पट्टी है, ये वाली जो लाइन दिख रही है, ये आपकी क्या है, बॉडी वॉल, सही है, ठीक है। और उसके आगे एक पाउच लाइक ऑर्गन, ठीक है, एक पाउच लाइक ऑर्गन क्या कर रहा होता है, हैंग कर रहा होता है आपके बॉडी से। इसको मिटा दूं मैं, अब यहां पे मुझे कुछ नेमिंग देने हैं। तो एक पाउच लाइक ऑर्गन हैंग कर रहा होता है हमारे बॉडी के बाहर। इस पाउच लाइक ऑर्गन को हम लोग कहते हैं स्क्रोटम। क्या कहते हैं इसे हम लोग, स्क्रोटम, सही है, समझ में आई बात। अब देखो ये जो पाउच लाइक ऑर्गन है ये एकदम एयर टाइटली पैक नहीं है, ठीक है, मतलब यहां पे कुछ ओपनिंग प्रेजेंट होगी बच्चों, ऐसा नहीं है कि ये बॉडी से एकदम बाहर ही प्रेजेंट है, यहां पे कुछ ओपनिंग प्रेजेंट होगी, ठीक है, यहां पे कुछ ओपनिंग प्रेजेंट होगी दोनों साइड पे, समझ में आ रही है बात। यहां पे एक ओपनिंग और यहां पे एक ओपनिंग। इस ओपनिंग को हम लोग कहते हैं inguinal canal, what we call inguinal canal. अब इस इनग्विनल कैनाल से बहुत सारी चीजें अंदर आई हुई रहती है, ठीक है, इस इनग्विनल कैनाल से बहुत सारी चीजें अंदर आई हुई रहती हैं आपके स्क्रोटम के अंदर। जैसे अब देखो हमारे स्टमक के यहाँ पे, ठीक है, हमारे स्टमक के यहाँ पे कौन से मसल्स प्रेजेंट होते हैं? सबको पता है हमारे स्टमक में स्केलेटल मसल्स प्रेजेंट होते हैं। दो टाइप के मसल्स होते हैं, जिन बच्चों को नहीं पता उससे बता दूं, दो टाइप के मसल्स हमारे बॉडी में मिलते हैं, ठीक है। एक्चुअली तीन टाइप के होते हैं, लेकिन हम लोग मेनली पढ़ते हैं दो टाइप के, एक होता है स्केलेटल मसल और एक होता है स्मूथ मसल। सही बात है। स्केलेटल मसल मतलब क्या? ऐसे मसल्स जिसको आप मूव कर सकते हैं, जैसे ये वाला मसल है, इसे मैं अपने अपने विल के अकॉर्डिंग मूव कर सकता हूं, सही है, तो उसे हम लोग बोलते हैं स्केलेटल मसल। और कुछ ऐसे मसल्स है जिन्हें हम लोग अपने विल के अकॉर्डिंग मूव नहीं कर सकते, जैसे हमारा स्टमक है, क्या हम अपने स्टमक को अपने विल के अकॉर्डिंग मूव कर सकते हैं? नहीं कर सकते। क्या हम हम अपने ओसोफोगस को अपने अकॉर्डिंग विल के अकॉर्डिंग मूव कर सकते हैं? बिल्कुल भी नहीं कर सकते, सही है। तो कुछ ऐसे मसल्स है जिन्हों जिनको हम अपने विल के अकॉर्डिंग मूव नहीं कर सकते, कंट्रोल नहीं कर सकते, ऐसे मसल को हम लोग स्मूथ मसल बोलते हैं। लेकिन जिन्हें आप कर सकते हो, ठीक है, जिन्हें आप अपने विल के अकॉर्डिंग कंट्रोल कर पा रहे हो, उसे हम लोग क्या बोलते हैं? Skeletal muscle. तो वैसे ही हमारे स्टमक के अंदर भी कुछ स्केलेटल मसल्स दिखते हैं, ठीक है। स्केलेटल मसल्स मतलब क्या? जिन्हें हम लोग अपने विल के अकॉर्डिंग मूव कर पा रहे हैं, सही है। हम अपने स्टमक को भी अपने विल के अकॉर्डिंग मूव कर पाते हैं, सही है। आप लोग ने बाबा रामदेव को देखा होगा, वो अपने स्टमक को देखो, अपने बेली को कितना आ, सही से हिलाते हैं। फिर आप लोग ने बहुत सारे बेली डांसर्स को भी देखा होगा, सही है। तो इसका मतलब क्या है, वो लोग अपने स्टमक को मूव कर पा रहे हैं अपने विल के अकॉर्डिंग, तो हम लोग भी तो कर सकते हैं। इसका मतलब क्या है कि जो हमारे स्टमक में जो मसल्स प्रेजेंट है वो क्या है? Skeletal muscle. अब यही स्केलेटल मसल, ध्यान से सुनेंगे, यही स्केलेटल मसल हमारे स्क्रोटम में भी आए हुए रहते हैं, ठीक है। यही स्केलेटल मसल यहां चल के हमारे स्क्रोटम के अंदर भी आके एक लाइनिंग फॉर्म करते हैं। जो व्हाइट कलर में बना रहा हूं ये वो स्केलेटल मसल है जो स्टमक से आया हुआ है इनगुइनल कैनाल के थ्रू, और यहां पे आके एक लाइनिंग फॉर्म करता है। इस लाइन को क्या कहते हैं, इस मसल की लाइन को क्या कहते हैं? इसे हम लोग कहते हैं that is cremaster muscle, cremaster muscle, ठीक है। और क्रीमास्टर मसल क्या है? स्केलेटल मसल है, स्केलेटल मसल है। क्लियर है, समझ में आ गई बात? तो क्रीमास्टर मसल क्या है? स्केलेटल मसल है। इसी मसल के पीछे एक स्मूथ मसल की भी लाइनिंग आई हुई है, ठीक है। इसी मसल के पीछे एक स्मूथ मसल की भी लाइनिंग आई हुई होती है हमारे स्क्रोटम में, यहीं पे, यहीं पे। समझ में आई ये बात? इस मसल को क्या कहते हैं, इसका क्या नाम है? इसे हम लोग कहते हैं डाल्टॉस, ठीक है। ये जो अंदर वाली कवरिंग बनाई ये कौन सी मसल है? इसे हम लोग कहते हैं डाल्टॉस, ठीक है। और ये डाल्टॉस क्या है? It is a smooth muscle. कौन सी मसल है ये? स्मूथ मसल है। समझ में आई बात? इतनी बात समझ में आ गई? देखो अभी तक मैंने आप लोगों को ज्यादा कुछ बताया ही नहीं है, अभी तक मैंने आप लोगों को ऊपर ऊपर से चीज बताई है कि मेल जो Reproductive System है वो तीन पार्ट में डिवाइडेड है, एक आपका प्राइमरी सेक्स ऑर्गन, ठीक है, एक आपका एक्सेसरी डक्ट और एक आपका एक्सेसरी ग्लैंड। जो मेल प्राइमरी सेक्स ऑर्गन है वो क्या है? टेस्टिस, जिसके अंदर मेनली क्या होते हैं, हार्मोन का प्रोडक्शन होता है और अपना गैमेट्स का प्रोडक्शन होता है। उसके बाद डक्ट्स के बारे में अभी तक मैंने आप लोग कुछ बताया नहीं और ग्लैंड्स के बारे में भी आप लोग अभी तक कुछ ज्यादा बताया नहीं है, सही है। उसके बाद मैंने आप लोगों को डायग्राम बताया, मैंने आप लोग क्या बताया कि हमारा जो बॉडी है उसके बाहर हैंग कर रहा होता है एक पाउच लाइक ऑर्गन में टेस्टिस, ठीक है। टेस्टिस अभी तक मैंने बनाया नहीं है, लेकिन ये एक पाउच लाइक ऑर्गन मैंने बना दिया है। इस पाउच लाइक ऑर्गन को मैंने क्या बोला है, स्क्रोटम, सही है। और इस स्क्रोटम के अंदर दो मसल आई हुई है, एक स्मूथ मसल और एक स्केलेटल मसल। जो स्केलेटल मसल है उसे मैं क्या कहता हूं, क्रीमास्टर मसल, और जो स्मूथ मसल है उसे मैं क्या कहता हूं, डेल्टोस। अभी तक इतनी बात हुई है, सही है। और ये जो दोनों मसल है, अब देखो ये दोनों मसल का फंक्शन क्या है, ये दोनों मसल का फंक्शन यही है। देखो फॉर एग्जाम्पल अभी ठंडियां बहुत ज्यादा बढ़ने वाली हैं, कुछ टाइम में बहुत ज्यादा ठंडी होगी, बारिश बारिश वारिश शुरू हो जाएगी, सही है। तो जब ठंडी बहुत ज्यादा बढ़ जाती है, सही है, ठंडी बहुत ज्यादा क्या हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है, तो उस टाइम पे बाहर का टेम्परेचर क्या हो जाता है, कम हो जाता है, जिसकी वजह से इसका टेम्परेचर भी कम होने लगता है। अब देखो जो हमारा स्क्रोटम है उसके अंदर जो मेल का गैमेट है उसको प्रोड्यूस करने के लिए around around thirty to thirty five degree Celsius होना जरूरी है, ठीक है। 30 टू 35 डिग्री सेल्सियस होना जरूरी है, यहां का टेम्परेचर इतना मेंटेन रहना जरूरी है। इसीलिए देखो इसका टेम्परेचर ना बॉडी टेम्परेचर से कम होता है, इसीलिए ये हमारे बॉडी हमारे बॉडी के बाहर हैंग कर रहा है, सही है। ऐसा क्यों? क्योंकि इसका टेम्परेचर हमारे नॉर्मल बॉडी के टेम्परेचर से कम है। हमारे बॉडी का टेम्परेचर कितना होता है, 37, लेकिन इसका टेम्परेचर कितना, 32 35, मतलब क्या है, ये कम है, सही बात है, कम टेम्परेचर है, इसलिए ये हमारे बॉडी के बाहर हैंग कर रहा है। लेकिन अगर बाहर का टेम्परेचर बहुत ज्यादा कम हो गया तो क्या होगा, तब क्या तब क्या करेगी आपकी मसल, पता है आपकी बॉडी क्या करेगी, इन मसल्स के थ्रू स्क्रोटम को अपनी तरफ खींच ली जाती है, ठीक है। स्क्रोटम का साइज है ना उसको थोड़ा सा छोटा करके उसे अपनी तरफ खींच लिया जाता है ताकि ये थोड़ा सा वार्म रहे, ठीक है, जो स्क्रोटम है वो थोड़ा सा वार्म रहे और इसके अंदर अच्छे से गैमेट का प्रोडक्शन हो जाए। तो इसका मतलब ये जो दोनों मसल है ये टेम्परेचर रेगुलेशन में हेल्प करती है, टेम्परेचर रेगुलेशन में हेल्प करती है। समझ में आई बात, समझ में आई बात, ठीक है। I hope आप लोग को दोनों मसल का फंक्शन समझ में आ गया होगा। अब इसके अंदर मेन चीज मैंने बनाई ही नहीं है, जो मेन चीज है वो क्या है हमारा टेस्टिस। यहां पे एक टेस्टिस और यहां पे एक टेस्टिस, ठीक है। तो a single pair of testis present in the scrotum, ठीक है। सिंगल पेयर मतलब क्या, एक जोड़ी में टेस्टिस प्रेजेंट होता है। देखो कभी कभी क्वेश्चन आता है कि कितने पेयर ऑफ टेस्टिस प्रेजेंट होते हैं, तो बच्चों को दिमाग में सिर्फ दो याद रहता है कि यार दो टेस्टिस प्रेजेंट होते हैं, तो बच्चे ना दो मार्क करके आ जाते हैं, लेकिन वो लोग क्वेश्चन नहीं पढ़ते। क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है, how many pair of testis, तो पेयर मतलब क्या, कितनी जोड़ी में। So a single pair of testis present है। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है हमेशा, पेपर में जितने भी क्वेश्चंस आएंगे उनको ध्यान से पढ़ना है, क्योंकि जो एग्जामिनर है ना वो आपको यहां से वहां घुमाने का ट्राई करेगा, सही है, उसमें आपको फंसना नहीं है। आपको लगेगा यार इतना इजी सा क्वेश्चन है, ये क्यों पूछा है, लेकिन जब आप एग्जाम को जो क्वेश्चन को ध्यान से नहीं पढ़ोगे तो वो आंसर आपका गलत हो सकता है। क्लियर है, समझ में आई बात? ऐसा क्वेश्चन आ चुका था एक बार, सही है, कि कितने पेयर ऑफ टेस्टिस प्रेजेंट होते हैं Male Reproductive System में, तो बच्चे लोग टू को टिक करके आ गए थे, उनको सिर्फ इतना ही दिमाग में आया था कि यार दो टेस्टिस होते हैं तो दो ही आंसर होगा, लेकिन पेयर वहां पे एक वर्ड लिखा हुआ था पेयर, ठीक है, तो सिंगल पेयर। तो यहां पे मैंने क्या बनाया है, a single pair of testis, मतलब दो टेस्टिस प्रेजेंट होते हैं एक आपके Male Reproductive System में, सही है। These are the testis, लिख दें यहाँ पे।
And it is the primary sex organ. मैंने अभी आप लोग को बताया प्राइमरी सेक्स ऑर्गन क्यों, क्योंकि इसी के अंदर मेल गैमेट फॉर्म होने वाले हैं और इसी के अंदर हार्मोन्स का प्रोडक्शन होने वाला है, सही है। अब देखो इस टेस्टिस के अंदर बहुत ही छोटे छोटे कंपार्टमेंट होते हैं बच्चों, ठीक है। इस टेस्टिस के अंदर ऐसे बहुत ही छोटे छोटे क्या प्रेजेंट होते हैं, कंपार्टमेंट प्रेजेंट होते हैं, और ये कंपार्टमेंट बहुत सारे प्रेजेंट होते हैं, बहुत सारे प्रेजेंट होते हैं, सही है। कुछ लोब्स प्रेजेंट होते हैं, ऐसा हम लोग बोल सकते हैं। इन कंपार्टमेंट को क्या कहते हैं, अब देखो ये लोब है, इनका नाम देखो एकदम सिंपल है, ये क्या है, लोब्स है, और ये कहां प्रेजेंट है, टेस्टिस के अंदर प्रेजेंट है, तो इसीलिए इसका नाम पड़ा है टेस्टिकुलर लोब, ठीक है, या फिर आप टेस्टिकुलर लोब्यूल्स कह सकते हैं, टेस्टिकुलर लोब्यूल्स। समझ में आई बात, ठीक है, टेस्टिकुलर लोब्यूल्स। देखो ये लोब है और कहां प्रेजेंट है, टेस्टिस में प्रेजेंट है, इसीलिए इसका नाम क्या है, that is testicular lobules. ये कितने प्रेजेंट होते हैं ये भी आपको पता होना चाहिए। तो ये अराउंड 200 से 300 पर टेस्टिस, क्या बोला मैंने, एक टेस्टिस में 200 से 300 इनकी अमाउंट प्रेजेंट होती है, ठीक है। तो किसी में 220 हो सकते हैं, 30 हो सकते हैं, मतलब 200 से लेके 300 के बीच में ये प्रेजेंट होते हैं और पर टेस्टिस के अंदर। क्लियर है, समझ में आ गया। अब इसके अंदर क्या प्रेजेंट होगा तो उसको भी देख लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे थोड़ा सा बड़ा सा टेस्टिकुलर लोब्यूल बनाया, तो इसके अंदर क्या प्रेजेंट है, तो इसके अंदर एक बहुत ही पतली सी ट्यूब प्रेजेंट होती है बच्चों, ठीक है। इसके अंदर एक बहुत ही पतली सी एक ऐसी ट्यूब प्रेजेंट होती है, समझ में आ रही बात। और इस ट्यूब के अंदर आखिरकार मेल गैमेट का फॉर्मेशन होता है, यानी स्पर्म का फॉर्मेशन होता है। तो इस ट्यूब को क्या कहते हैं, इस ट्यूब को हम लोग कहते हैं सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल। समझ में आई बात, ठीक है। I hope आप लोगों को इतनी इतनी बातें क्लियर हो गई होंगी। अभी तक मैंने आप लोग को बहुत सारी बातें बता दी हैं, ठीक है, बहुत सारी बातें बता दी हैं और अभी बहुत सारी बातें मुझे बताना बाकी है। तो I hope आप लोग को जितनी चीजें मैंने बताई है वो क्लियर होंगी। तो ये एक बार वापस रिवीजन कर लो क्या क्या मैंने बताया है। मैंने आप लोगों को बताया है कि एक पाउच लाइक ऑर्गन है जिसमें आपका टेस्टिस प्रेजेंट होता है। इस पाउच लाइक ऑर्गन को हम लोग क्या कहते हैं, स्क्रोटम। अब इस स्क्रोटम के अंदर दो मसल्स हैं, एक है क्रीमास्टर मसल जो कि स्केलेटल मसल है और एक है डाल्टॉस मसल जो कि क्या है, स्मूथ मसल है, सही है। दोनों मसल का काम क्या है, टेम्परेचर रेगुलेट करना, सही है। अगर टेम्परेचर बाहर बहुत ज्यादा कम हो गया या बढ़ गया तो उसके हिसाब से ये लोग अपना साइज कम ज्यादा कर देते हैं, सही बात है। उसके बाद क्या है, यहाँ पे दो क्या प्रेजेंट है, टेस्टिस प्रेजेंट है और सिंगल पेयर ऑफ टेस्टिस या फिर दो टेस्टिस आप बोल सकते हो, पेयर वर्ड नहीं लगाओगे तो दो टेस्टिस, सही है। इसे और इस टेस्टिस के अंदर बहुत ही छोटे छोटे लोब्स प्रेजेंट होते हैं। कितने लोब प्रेजेंट होते हैं, 200 से लेके 300 पर टेस्टिस, और इस लोब्स को हम लोग क्या बोलते हैं, टेस्टिकुलर लोब्यूल। अब इस लोब के अंदर देखो, ठीक है, अगर मैं इस लोब के अंदर झांकू तो इस लोब के अंदर आपको क्या मिलेगा, एक पतली सी ट्यूब मिलेगी, ठीक है। इस लोब के अंदर एक पतली सी ट्यूब देखने के लिए मिलेगी। इस ट्यूब को हम लोग क्या कहते हैं, that is Seminiferous tubule, that is seminiferous tubule. I hope आप लोग को इतनी बातें क्लियर होंगी। अब मैं क्या करता हूं, इस सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल को, ठीक है, इस सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल को क्या निकालता हूं यहां से बाहर और इसको बीच से कट करता हूं और देखता हूं कि इस सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के अंदर कौन कौन सी चीज है। देखो हम लोग ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में, तो हम लोग को सही ये बात तो है कि हम लोग को डिटेल में हर एक चीज पढ़नी पड़ेगी, सही है। तो डिटेल में जानना है कि इसके अंदर, मैंने अभी आप लोगों को बताया ना, इसके अंदर स्पर्म का फॉर्मेशन होता है, तो क्या होता है इसके अंदर, कौन कौन सी चीज प्रेजेंट होती है जिसकी वजह से स्पर्म का फॉर्मेशन करता है, तो वो चीज थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं, ठीक है। तो क्या करो यहां से, क्या करो यहां से एक टेस्टिकुलर लोब्यूल लो, ठीक है, एक टेस्टिकुलर लोब्यूल लो, यहाँ पे, यहाँ पे एक टेस्टिकुलर लोब्यूल मैंने लिया और इसको क्या करो, बीच से कट कर दो। अब इस टेस्टिकुलर लोब्यूल के अंदर क्या था, इसके अंदर एक ट्यूब था ऐसे करके, सही है, इसके अंदर एक ऐसे ट्यूब थी, ठीक है। इस ट्यूब, अब इसको क्या करना है, इस टेस्टिकुलर लोब्यूल को बीच से कट करना है, इस टेस्टिकुलर लोब्यूल को बीच से कट करना है और इसको बीच से ऐसे कट करो और इसके ऊपर ऐसे झांको कि इसके अंदर आपको कौन कौन सी चीजें दिख रही है। इसको हम लोग कहते हैं ट्रांसवर्स सेक्शन, ठीक है। जब आप किसी भी चीज को ऐसे लो, ऐसे लो, ऐसे कट करो, ठीक है, और ऐसे ऊपर से देखो कि इसके अंदर कौन कौन सी चीजें प्रेजेंट है, तो इसे हम लोग क्या बोलते हैं, that is transverse section. तो अभी हम लोग को पढ़ना है ट्रांसवर्स सेक्शन ऑफ लोब्यूल। तो क्या क्या मिलेगा, थोड़ा सा बड़ा सा स्ट्रक्चर बनाना पड़ेगा, एक बड़ा सा स्ट्रक्चर बना रहा हूं, इसी चीज को बड़ा किया हम लोग ने। तो इसके अंदर कौन कौन सी चीजें मिलेंगी, देखो एक ये, एक ये, देखो ये आपका बड़ा सा क्या था, लोब्यूल था, इसको मैंने कट किया तो ये जो ट्यूब्स होंगी ये भी क्या हो जाएंगी, बीच से ऐसे कट हो जाएगी। तो जब आप किसी भी ट्यूब को ऐसे बीच से कट करोगे तो आपको ऐसे ऊपर, अगर आप उसे ऊपर से देखोगे तो आपको राउंड ही दिखेगा ना। तो मैंने यहाँ पे दो ट्यूब्स बनाए हैं, ये दोनों क्या है, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल, ठीक है, ये दोनों क्या है, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल। तो लिख दो इसके अंदर, दिस इज द सेमिनी, एक second, seminiferous tubule, seminiferous tubule. Clear है, समझ में आ गया, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल। अब इस सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के अंदर कौन कौन सी चीजें प्रेजेंट होती है, ध्यान से देखो। यहां पे कुछ इस शेप के सेल्स प्रेजेंट होते हैं, कुछ इस शेप के, दिख रहा है, कुछ इस शेप के सेल्स प्रेजेंट होते हैं और ये सारे के सारे सेल्स एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं टाइट जंक्शन के थ्रू, ठीक है। ये सारे के सारे सेल्स एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं टाइट जंक्शन के थ्रू। टाइट जंक्शन मतलब क्या, ध्यान से सुनो, ये सारे के सारे सेल्स यहां पे देख रहा है ये कनेक्शन, ये है टाइट जंक्शन, टाइट जंक्शन। देखो टाइट जंक्शन का मतलब क्या है, एक ऐसा जंक्शन, एक ऐसा जंक्शन, एक ऐसा जंक्शन सेल्स का जहां से ये कुछ भी पास नहीं कर सकते, यहां से कोई भी चीज यहां पास नहीं हो सकती, ऐसे जंक्शन को हम लोग क्या कहते हैं, टाइट जंक्शन, ठीक है। मतलब दो सेल्स का ऐसा जंक्शन जहां से ये इस जगह से, मतलब इस सेल से इस सेल में कोई भी चीज पास नहीं कर पा रहे। ऐसे दो सेल है ना, दो सेल ऐसे कनेक्टेड है, तो यहां से कोई भी चीज इस साइड जा नहीं सकती, ऐसे जंक्शन को हम लोग क्या बोलते हैं, टाइट जंक्शन। क्लियर है, समझ में आई बात? तो यहाँ पे इसके बीच में ये कुछ सेल्स प्रेजेंट हैं, ये कुछ यहाँ पे सेल्स प्रेजेंट हैं। इन सेल्स को हम लोग क्या कह रहे हैं, इनका नाम मैं आप लोगों को बताऊंगा। पहले मैं थोड़ा सा इसको कलर कर देता हूं ताकि आप लोग अच्छे से देख सको और डिफ्रेंशिएट कर सको। सही है, ठीक है। ये वाले सेल्स, ये वाले जो सेल्स हैं, दिस इज द, और ये क्या है, एक दूसरे से टाइट जंक्शन से प्रेजेंट है, एक दूसरे से टाइट जंक्शन से कनेक्टेड है। समझ में आ रही है बात, समझ में आ रही है बात? आई होप आप लोग क्लियर होंगी ये सारी बातें। चलो हो गया, हो गया, हो गया, ठीक है, दिख गया ये सेल्स। इन सेल्स को क्या कहते हैं, इन सेल्स को हम लोग कहते हैं नर्स सेल, ठीक है। इन सेल्स को हम लोग क्या बोलते हैं, नर्स सेल। अब एक नर्स का काम क्या होता है, आप लोग कभी हॉस्पिटल गए रहोगे, ठीक है, मैं चाहता नहीं कोई भी हॉस्पिटल जाए, बट आप लोगों ने देखा होगा, किसी मूवी में देखा होगा, किसी सीरियल में देखा होगा हॉस्पिटल के बारे में, तो उसमें नर्स होती है, ठीक है। नर्स का फंक्शन क्या होता है कि किसी भी चीज की केयर करना, सही है, किसी भी चीज की केयर करना, उसको न्यूट्रिशन देना, उसे खाना देना, सही है। तो यहां पे भी इन सेल्स का फंक्शन भी यही है। जब आपका स्पर्म बनेगा, ठीक है, स्पर्म सेल्स का डेवलपमेंट शुरू होगा, तो उन स्पर्म सेल्स के डेवलपमेंट के प्रोसेस के थ्रू उनको जो खाना देने का काम होगा ना, जो फूड देने का काम होगा, वो इन नर्स सेल का होगा, ठीक है, इन नर्स सेल का होगा। इसी सेल्स को हम लोग सस्टेंटिकुलर सेल भी कहते हैं। सस्टेंटी, एक सेकेंड, एक सेकेंड, ये थोड़ा नीचे आ गया, ओके, सस्टेंटिकुलर सेल भी कहते हैं। क्यों भाई, okay, now good, now good, okay, यहां तक समझ में आ गया, ठीक है। तो ये जो सेल्स है, जिन जो मैंने अभी आप लोगों को बताया कि जिनका मेन फंक्शन क्या है, जिनका मेन फंक्शन क्या है, न्यूट्रिशन प्रोवाइड करने का, खाना प्रोवाइड करने का, उनका नाम क्या है, या तो आप उसे नर्स सेल कह लो, ठीक है, या तो आप उसे सस्टेंटिकुलर सेल कह लो, या फिर इन्हीं का ही एक और नाम है, दैट इज, इन्हें हम लोग कहते हैं सर्टोली सेल। इन्हें हम लोग क्या कहते हैं, सर्टोली सेल, ठीक है। तो ये नाम शायद आपके बुक में दिया हुआ है, ये नाम शायद मुझे कंफर्म नहीं है कि आपकी बुक में दिया है या नहीं दिया है, लेकिन ये नाम आपके बुक में दिया हुआ है। तो आपको ये तीनों नाम अगर एग्जाम में पूछे जाते हैं, कोई भी नाम आपसे पूछा जाता है, तो आपको पता होना चाहिए कि यहाँ पे कौन से सेल्स की बात की जा रही है। समझ में आई बात, ठीक है। आई होप आपको इतना क्लियर होगा। तो ये जो कहां पे हो रहा है, देखो ये सब कुछ किसके अंदर प्रेजेंट है, ये सब कुछ सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के अंदर प्रेजेंट है। ये जितने भी सेल्स हैं यहाँ कहां प्रेजेंट है, ये सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के अंदर प्रेजेंट है। और इन सेल्स को क्या कहा जाता है, या तो आप इन्हें नर्स सेल कह लो, या तो इन्हें आप सस्टेंटिकुलर सेल कह लो, या फिर इन्हें आप क्या कह लो, दैट इज सर्टोली सेल कह लो। क्लियर है, समझ में आ गया बात? और इन्हीं सर्टोली सेल्स के बीच में, यहां पे इन्हीं सर्टोली सेल्स के बीच में क्या प्रेजेंट होते हैं आपके मेल ऑर्गन, मेल ऑर्गन बोल रहा हूं, that is male sex gamete present होते हैं, जिससे आगे चल के आपका स्पर्म का प्रोडक्शन होगा, ठीक है। दीज आर द सेल्स जिससे आगे चल के क्या होगा, स्पर्म का प्रोडक्शन होगा। और ये जो सेल्स होते हैं ना, these are the stem cells बच्चों, ठीक है। ऐसा क्यों? देखो जब मैं आप लोग को पढ़ाऊंगा गैमेट का फॉर्मेशन तो उसमें मैं आप लोग को एक चीज बताऊंगा कि जो मेल जो मेल ऑर्गन होता है ना, उसके अंदर थ्रू आउट द लाइफ, ठीक है, थ्रू आउट द लाइफ जो स्पर्म का प्रोडक्शन है वो चलता रहता है। मतलब एक जब बच्चा, एक बॉय प्यूबर्टी हिट करता है, प्यूबर्टी जब उसकी स्टार्ट होती है तो तब उसका जो स्पर्म का प्रोडक्शन है वो स्टार्ट होता है, और तब से लेकर जब तक उस बच्चे की डेथ नहीं हो जाती है, मतलब अस्सी नब्बे साल तक जो मेल ऑर्गन है उसके अंदर स्पर्म का प्रोडक्शन बनता रहता है, ठीक है, स्पर्म बनता रहता है। तो इसका प्रोडक्शन कभी बंद नहीं होगा। इसका मतलब क्या है कि ये जो सेल्स है, ठीक है, ये जो सेल्स है ये हमेशा खुद को क्या करते रहेंगे, प्रोड्यूस करते रहेंगे, हमेशा खुद को क्या करते रहेंगे, प्रोड्यूस करते रहते हैं, जिसके वजह से ये कभी खत्म नहीं होते। And that's why they are the stem cells, ठीक है। इसी वजह से ये क्या है, स्टेम सेल्स है। स्टेम सेल्स ऐसे सेल्स होते हैं जो कभी खत्म, हम लोग बोल सकते हैं कभी खत्म नहीं हो सकते, और वो अनलिमिटेड नंबर ऑफ टाइम्स क्या कर सकते हैं, माइटोसिस कर सकते हैं, सेल डिवीजन कर सकते हैं, ठीक है। इन सेल्स को क्या कहते हैं, इन सेल्स का नाम क्या है, इसे हम लोग कहते हैं स्पर्मेटोगोनिया या फिर स्पर्मेटोगोनियम। देखो सिंगुलर में स्पर्मेटोगोनियम और अगर आप प्लूरल यूज करोगे तो स्पर्मेटोगोनिया, सही है। तो मैं दोनों लिख के दे देता हूं, स्पर्मेटोगोनियम ये हो गया सिंगुलर में, ठीक है। वहीं अगर आप प्लूरल में बात करोगे तो स्पर्मेटोगोनिया, समझ में आई बात, ठीक है। And these are the stem cells, हमेशा याद रखना, हमेशा these are the stem cells, stem cells, ठीक है। These are the stem cells जो हमेशा अनलिमिटेड नंबर ऑफ टाइम क्या कर सकते हैं, सेल डिवीजन कर सकते हैं। क्लियर है, यहां तक समझ में आ गया? आई होप आपको यहां तक कोई डाउट नहीं होगा। अब देखो ये जो खाली खाली स्पेस है, ये जो इंटरस्टिशियल स्पेस है, ठीक है, जो खाली स्पेस होती है उसको हम लोग इंटरस्टिशियल बोलते हैं। अब इस इंटरस्टिशियल स्पेस से पे कुछ कुछ सेल्स प्रेजेंट होते हैं कहीं भी, चाहे यहां प्रेजेंट हो सकते हैं, चाहे यहां प्रेजेंट हो सकते हैं, सही है। तो इस इंटरस्टिशियल स्पेस पे, इस इंटरस्टिशियल स्पेस पे यहां पे कुछ स्पेल्स सेल्स प्रेजेंट होंगे, कुछ सेल्स प्रेजेंट होंगे, ठीक है। एंड ये बहुत इंपॉर्टेंट सेल्स हैं एक मेल सेक्स ऑर्गन में, ठीक है, एक Male Reproductive System में ये बहुत इंपॉर्टेंट सेल्स है, क्योंकि यही सेल्स आगे चल के हार्मोन का प्रोडक्शन करेंगे, ठीक है। यही सेल्स आगे चल के मेल का जो हार्मोन है ना उसका प्रोडक्शन करने वाले हैं, और इसी से आगे चल के हार्मोन्स का प्रोडक्शन के वजह से ही आगे चल के आपका स्पर्म का प्रोडक्शन होगा, ठीक है। तो अगर किसी भी पर्सन को स्पर्म का प्रोडक्शन करना है तो उनके अंदर इन सेल्स का एक्टिव होना बहुत ज्यादा जरूरी है। अब इन सेल्स का नाम क्या है, इन सेल्स का नाम, इतने इंपॉर्टेंट सेल है तो इनका नाम भी तो होगा। अब देखो सिंपल सा नाम है, ये इंटरस्टिशियल स्पेस पे प्रेजेंट है, मतलब जो खाली खाली जगह उसे हम लोग इंटरस्टिशियल स्पेस बोलते हैं, तो इनका नाम है interstitial cell, simple interstitial cell, ठीक है। या फिर इन्हीं का ही एक और नाम है, that is Leydig cell.
समझ में आई बात? ठीक है, इन्हीं का एक और नाम है लेडिग सेल। ठीक है, आप लोग देख रहे होंगे कि यहाँ पे एक सेल के कई कई नाम है, सही है। तो जितने भी नाम है वो हम लोग को ध्यान में रखने हैं, क्योंकि आपके बोर्ड पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत सारे नाम, ठीक है, आपको जो एग्जामिनर है वो आपको कंफ्यूज करने की जगह, कंफ्यूज करने के लिए एक नाम की जगह दूसरा नाम दे सकता है। चीज वही रहेगी, चीज सिंपल रहेगी, बट आप कंफ्यूज हो सकते हो। इसलिए जितने भी नाम पॉसिबल है, जितने भी नाम अवेलेबल है, मैं आपको हर एक नाम बता रहा हूं ताकि आपको कोई भी कंफ्यूजन ना हो। क्लियर है, समझ में आ गया? सो इन सेल्स का नाम समझ में आ गया, इन सेल्स का नाम समझ में आ गया, ठीक है। और ये एक हार्मोन प्रोड्यूस कर रहा है, इस हार्मोन, कौन सा हार्मोन है ये बताया था मैंने आप लोग को, एंड्रोजन। और मेजरली कौन सा एंड्रोजन होता है? टेस्टोस्टेरोन, ठीक है। तो कहां लिखे हम लोग इसको, मैं यहां लिख देता हूं, it is a testosterone. Clear है, समझ में आ गया, समझ में आ गई बात, ठीक है। सो I hope आप लोग को ये टीएस ऑफ लोब्यूल समझ में आ गया होगा। इस टीएस ऑफ लोब्यूल में कौन कौन सी चीजें हम लोग ने पढ़ी, देखो टीएस ऑफ लोब्यूल्स में कुछ सर्कल से स्ट्रक्चर हम लोग ने पढ़ी। ये सर्कल क्या है, that is seminiferous tubule, ठीक है। और इस सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के अंदर कौन कौन सी चीजें प्रेजेंट होती है, तो कुछ ऐसे सेल्स प्रेजेंट होंगे जो एक दूसरे से टाइट जंक्शन के थ्रू अटैच है। इन सेल्स का क्या नाम है, नर्स सेल, ठीक है। नर्स सेल नाम क्यों रखा है बच्चों, क्योंकि ये आगे चल के ये जो स्पर्मेटोगोनिया है, ठीक है, उनको नरिशमेंट प्रोवाइड करेंगे, ठीक है, उनको खाना देंगे, तभी ये आगे चल के जो स्पर्मेटोगोनिया है ये डेवलप हो पाएंगे। सही, किसी के भी डेवलपमेंट में उनको न्यूट्रिशन देना बहुत जरूरी होता है, सही है। अभी आप भी बड़े हो रहे हो तो आपको भी खाने की जरूरत है ना, वैसे ही इन सेल्स को भी खाने की जरूरत है बच्चों, सही है। तो इसे न्यूट्रिशन कौन प्रोवाइड करेगा, ये बाजू वाले, बाजू बाजू वाले सेल, ठीक है। इन सेल्स को हम लोग क्या बोलते हैं, नर्स सेल, या फिर इसे ही आप सस्टेंटिकुलर सेल बोल सकते हो, या फिर इसे ही आप सर्टोली सेल भी कह सकते हो, सही बात है। उसके बाद ये इंटरस्टिशियल स्पेस पे कुछ सेल्स प्रेजेंट होंगे जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, इंटरस्टिशियल सेल, या फिर इसे ही आप लेडिग सेल कह सकते हो। और इनका मेन फंक्शन क्या है कि ये बच्चों क्या फॉर्म करेंगे, टेस्टोस्टेरोन। अब ये सब कुछ कैसे होता है वो हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। वो हम लोग देखेंगे कि ये बच्चों कैसे ही इसका प्रोडक्शन होता है, कैसे आगे चल के गैमेट का प्रोडक्शन होता है, वो सारी चीजें हम लोग थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। तो अभी I hope आप लोगों को इतनी बातें समझ में आ गई होंगी, ठीक है। I hope आप लोगों को इतनी चीज समझ में आ गई होंगी। तो जो मेल सेक्स ऑर्गन है, ठीक है, मेल सेक्स ऑर्गन है, उसकी बातें हम लोग की हो गई। अभी मैं आप, मुझे आप लोगों को बताना है that is accessory duct के बारे में और एक्सेसरी ग्लैंड्स के बारे में, कि अब जो मेल का आ, ये जो ऑर्गन है, ठीक है, मेल का जो स्पर्म है वो बन तो जाएगा, ठीक है, बन तो जाएगा, लेकिन वो आगे चल के प्रोड्यूस कैसे होगा, कैसे वहां से बाहर निकलेगा, उसके अंदर कौन कौन से ग्लैंड्स आगे चल के लगने वाले हैं, ठीक है। सो जो आगे की बातें हैं वो हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में कंटिन्यू करेंगे। अभी I hope आप लोगों को इतनी बातें समझोगी, ठीक है। इसका मैं पार्ट टू बनाऊंगा जिसमें मैं आप लोग को मेनली बात करेंगे हम लोग एक्सेसरी डक्ट के बारे में, ठीक है, एक्सेसरी ग्लैंड्स के बारे में, और कैसे मेल्स के अंदर, ठीक है, मेल्स के अंदर प्यूबर्टी के टाइम पे कैसे जो हार्मोन्स हैं वो बनते हैं और उन हार्मोन से आगे चल के क्या इफेक्ट होता है आपके स्पर्म सेल्स के ऊपर, ठीक है। तो इस ये जो आगे की बात है वो हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं, सही है। तो नेक्स्ट लेक्चर जरूर से देखना, इसका पार्ट टू रहेगा वो, समझ में आई बात। तो I hope आप लोग को इतनी चीजें समझ में आ गई होंगी। अगर आपको इतनी चीजें समझ में आई है तो लेक्चर वीडियो को लाइक जरूर से कर देना, ठीक है। चैनल को पे नए हो तो चैनल पर सब्सक्राइब कर दो और अपने जितने भी फ्रेंड्स हैं, जितने भी बारहवीं के ग्यारहवीं के दोस्त हैं, साइंस के, कॉमर्स के, उन सब तक इस चैनल का लिंक पहुंचा दो, क्योंकि हर स्टैंडर्ड का यानी इलेवेंथ और ट्वेल्थ का जो साइंस और कॉमर्स है उसका हर एक सब्जेक्ट का लेक्चर वीडियो चैनल के ऊपर आने वाला है। तो सब तक शेयर जरूर से कर देना और हमारी ऐप जरूर से डाउनलोड कर लेना, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप स्टडिंग।